ED और cbi, केंद्र सरकार की ये दो ऐसी जांच एजेंसियां हैं जिनको लेके पूरे देश में इस समय चर्चा है। देश में चर्चा केवल इसलिए नहीं है कि ED के रडार पर देश के तमाम बड़े नेता आ रहे हैं, नेताओं के कारनामे आ रहे हैं या कथित रूप से उनके द्वारा किया गया भ्रष्टाचार ED सामने लाने की कोशिश कर रही है। मुद्दा यह महत्वपूर्ण है कि जो परसेप्शन जनता में इन दो जांच एजेंसियों के लिए पिछले 10-15 वर्षों में बना, जिस पर supremecourt ने भी एक बार नहीं कई बार टिप्पणी की, उस पूरे एपिसोड को अगर समझा जाए तो जो ED और cbi पर यह आरोप विपक्षी दलों के द्वारा लगाया जा रहा है कि एक टारगेट ट्रैपिंग इन दो जांच एजेंसियों के द्वारा देश के विपक्षी नेताओं पर हो रही है, इस बात में दम है कि नहीं, या फिर दिल्ली की बड़ी चर्चित और विवादकारी नई शराब नीति जो 2021 में प्रकाश में आई, अरविंद केजरीवाल की सरकार ने पुरानी आबकारी नीति को बदलकर इस आधार पर कि इस विभाग में बड़ा करप्शन है, सरकार को अधिक रेवेन्यू दिलाने के लिए और जनहित में एक नई आबकारी नीति उनके आबकारी विभाग के द्वारा लाई गई। क्या वो नीति वास्तव में भ्रष्टाचार में डूबी हुई नीति थी? क्या कोई पॉलिसी शिफ्ट अगर उस समय की आपकी सरकार ने अपने किसी विभाग में किया तो क्या वो पॉलिसी शिफ्ट जेन्युइन नहीं था, अवैधानिक था, गलत था? उस पॉलिसी शिफ्ट को क्या अपने चहेतों को फायदा पहुंचाने के लिए किया गया था? 2011 में भ्रष्टाचार के विरुद्ध एक देशव्यापी आंदोलन के जरिए 2012 में उसके परिणाम स्वरूप बनी आप पार्टी, जो 2013 से दिल्ली की सत्ता में है, जिसको नेतृत्व देते हुए 3 बार अरविंद केजरीवाल दिल्ली के मुख्यमंत्री बन चुके हैं और इस समय भारत देश में टॉप 5 महत्वपूर्ण Opposition Leaders में उनकी गिनती होती है, क्या वो आप पार्टी जिसके सबसे बड़े नेता, जिसके संयोजक अरविंद केजरीवाल को 2006 में दुनिया का महत्वपूर्ण रेमन मैग्सेसे अवार्ड भ्रष्टाचार के विरुद्ध लड़ाई लड़ने के कारण राइट टू इंफॉर्मेशन टूल को यूज करके और उस समय की यूपीए गवर्नमेंट या सरकार में जो भी भ्रष्टाचार था उसको सामने लाने के कारण अरविंद केजरीवाल को जो इतना बड़ा अवार्ड मिला, पूरी दुनिया में जाने गए। एक इतना बड़ा मूवमेंट उन्होंने शुरू किया जिसको आज़ादी के बाद, जेपी मूवमेंट के बाद सबसे बड़ा मूवमेंट माना गया, या अब तक के भारत के ज्ञात इतिहास में अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन के बाद, भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के बाद, जेपी मूवमेंट के बाद, वो अन्ना का जो मूवमेंट था वो इतिहास में दर्ज है कि अब तक का सबसे बड़ा मूवमेंट था, इन मूवमेंट्स के समतुल्य था। और उसके बाद किसान मूवमेंट की गणना आंदोलन के आंदोलनों के में शुमार होती है। क्या उससे निकली पार्टी क्या भ्रष्टाचार में इतनी आकंठ डूब गई है सिर्फ अपनी शराब नीति के कारण? SanjaySingh की गिरफ्तारी हुई, पांच दिन का उनको ed को रिमांड मिला। Manish Sisodia गत फरवरी से यानी तकरीबन 200 से ज्यादा दिनों से तिहाड़ जेल में बंद हैं। Manish Sisodia उस आबकारी विभाग के उस समय सर्वे सर्वा थे और उन्हीं के डायरेक्शन में ये नई आबकारी नीति दिल्ली के द्वारा लाई गई थी। मैं आशीष मिश्रा आज इस मुद्दे की जांच पड़ताल करते हैं कि क्या किसी सरकार को अपनी पूर्व सरकार की नीतियों को बदलने का हक है कि नहीं। क्या कोई सरकार अगर अपनी नई नीति लाती है तो सिर्फ करप्शन के लिए लाती है? और क्या कोई राजनीतिक दल सिर्फ राजा हरिश्चंद्र बन के आज के जमाने में क्या अपने दल को सरवाइव करा सकता है? आम आदमी पार्टी जो कि देश में एक नई राजनीति की बात करके आई थी और जिसने कहा था कि वो करप्शन पे जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाएगी, क्या वो उन सब बातों को भूलकर कहीं दूसरे दलों की तरह जो सिस्टम उनके दलों में या देश की राजनीति में है, क्या उसी में तो लिप्त नहीं हो गया है? और भारत में जो एक संभावना एक नई राजनीति की देखी जा रही थी, कहीं उसका अंत तो नहीं हो गया है? इस मुद्दे की हम लोग चर्चा करते हैं, जांच पड़ताल करते हैं। पहले आइए थोड़ी शराब नीति की बात करते हैं, आबकारी नीति। दिल्ली सरकार जब तीसरी बार सत्ता में आती है, कमोबेश पहली दो बार में तो वही तमाम विभाग की तमाम पुरानी पॉलिसी चलती रही, लेकिन जो इनका फंडा था कि गरीबों के साथ हम बेहतर करेंगे, गरीबों की ज़िंदगी सुलभ हो, उनको जो है फ्री बिजली देने का एक, एक निर्धारित सिस्टम तक इन्होंने फ्री बिजली देने का, फ्री पानी देने का ये सब काम किया। फिर दिल्ली वासियों को सस्ती शराब पिलाने, बेहतर शराब पिलाकर दिल्ली सरकार का रेवेन्यू बढ़ाने की आखिर ऐसी कौन से एक्सपर्ट्स की योजना बनी कि सरकार ने पुरानी आबकारी नीति को बदल दिया।
इस आबकारी नीति का क्रियान्वयन तो 17 नवंबर 2021 से हुआ, परंतु इसके पहले मार्च 2020 से इसके बारे में बाकायदा बैठकें, बाकायदा एक्सपर्ट कमेटी का गठन, कैबिनेट की बैठकें, उपराज्यपाल को इसके बारे में प्रत्यावेदन देना, जानकारी देना, ये सारा काम हुआ जो कि चर्चा में नहीं आता। ये कहा जाता है कि बगैर उपराज्यपाल की अनुमति के और इस तरह की नई पॉलिसी हो गई, जबकि अगर आप इसके पूरे रिकॉर्ड में जाएंगे तो दिल्ली सरकार ने ऐसा नहीं किया। बाकायदा मार्च से लेके और अगले नवंबर तक, यानी आ, कई पंद्रह महीनों से ज़्यादा की इसमें दौड़ भाग रही दिल्ली सरकार ने नई आबकारी नीति लाने के पहले। उनके जो भी आबकारी आयुक्त होंगे जो कि इसमें एक्यूज्ड भी बनाए गए, जब वहाँ के चीफ सेक्रेटरी ने अपनी रिपोर्ट दी और उन्होंने उस समय के एलजी को इन्फॉर्म किया, एलजी ने cbi को इन्फॉर्म किया कि इसमें एक बहुत बड़ा करप्शन है, तो बाकायदा इसमें उन्नीस लोग अभियुक्त बने जिसमें तमाम अधिकारी भी हैं और वो लाइसेंस धारक भी हैं। तो क्या ऐसी नीति आई कि जिसमें सरकार पर यह आरोप लगा कि सरकार के पड़ोस में या सरकार की दुरभिसंधि कुछ ऐसे उनके नज़दीकी लोगों से थी या लाइसेंस धारकों से थी जिसको फ़ायदा पहुंचाने के लिए उसको फ़ायदा पहुंचाकर उनसे करोड़ों रुपए सरकार के नज़दीक के लोगों ने प्राप्त किए और आम आदमी पार्टी के फंड में तकरीबन 100 करोड़ रुपया प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से इस पूरे प्रोसेस में गया और जिसका फायदा आप पार्टी ने अपने पार्टी के संगठन की गतिविधियों को दूसरे राज्यों में मजबूत करने में लगाया। उससे गोवा में चुनाव लड़ा गया, उससे पंजाब में चुनाव लड़ा गया और जगह-जगह जैसे आरोप लगाए गए। क्या ये पहली बार किसी भी राजनीतिक दल के द्वारा जो सत्ता में था क्या कोई पॉलिसी शिफ्टिंग की गई और पहली बार किसी राजनीतिक दल के द्वारा अपने नज़दीक कथित चहेतों को फायदा पहुंचाने का काम किया गया? क्या ऐसा कहीं नहीं होता? इस पूरे प्रोसेस ने जो एक चीज दिखाई वो बड़ी महत्वपूर्ण है कि इक्वलिटी बिफोर लॉ, कानून के समक्ष सभी बराबर हैं। ये नहीं कि आप नेता हैं, आप मुख्यमंत्री हैं, आप मंत्री हैं तो आप कानून से ऊपर हो गए। अगर आप गलत कर रहे हैं तो आप परिधि में आएंगे, अगर आप करप्शन करेंगे तो आपके खिलाफ भी वही प्रक्रिया अपनाई जाएगी जो आम आदमी के खिलाफ अपनाई जाएगी। ये ed ने साबित किया और इसके लिए ed को साधुवाद देने की जरूरत है। ed और cbi देश की दो महत्वपूर्ण संस्थाएं हैं, इनको बहुत साधुवाद देशवासियों को देना चाहिए, क्योंकि आपके ऊपर हमारे देश के संविधान के तहत देश के प्रत्येक अंतिम नागरिक तक की सुरक्षा की भी जिम्मेदारी है और कोई ऐसा आर्थिक अपराध ना होने पाए जो देश, जिसकी, जिसका भुगतान देश के आम नागरिक को, टैक्स पेयर्स को करना पड़े। कितनी मेहनत से लोग अपना जीवन यापन करके टैक्स करके सरकार की तिजोरी भरते हैं और सरकार की तिजोरी को लूटने का काम सिस्टम का नेतृत्व करने वाले अगर लोग करें तो ये एजेंसियां उस पर नकेल कसती हैं। तो इसके लिए ed और cbi को साधुवाद की जरूरत है और विशेषकर इन पिछले दस वर्षों में ed और cbi ने जो तेजी दिखाई है, उस तेजी पे आरोप है कि वो वन साइडेड तेजी है, पर इस तेजी के कारण पहले कभी देखिए, पहले ये दूसरे देशों में हम सुनते थे कि प्रधानमंत्री या पूर्व प्रधानमंत्री या पूरे राज्य का गवर्नर या राज्य का चीफ मिनिस्टर के सदस्य अगर उनका कोई पर्सनालिटी है तो वो जेल की सलाखों में भ्रष्टाचार के कारण चला गया। पर भारत देश में ऐसे केसेस बहुत कम मिलते थे। पर अब पिछले दस वर्षों में एक वर्तमान चीफ मिनिस्टर, तकरीबन नौ से ज्यादा पूर्व चीफ मिनिस्टर, करीब बीस से ज्यादा प्रेजेंट एमपी, दस से ज्यादा पुराने एमपी, एक पुराने गवर्नर तक, न जाने कितने लोगों, कितने एमएलए, कितने पूर्व एमएलए, बड़े-बड़े पार्टियों के अध्यक्ष, इवन कांग्रेस पार्टी में भी आप देखिए राहुल गांधी, सोनिया गांधी तक को भी ed ने क्वेश्चन किया नेशनल हेराल्ड के केस में। BJP का भी कुछ नेताओं पर इधर गाज गिरी, छह नेताओं के उनकी भी ed के रडार पर रहे, मैक्सिमम अपोजिशन पार्टी के रहे। ये क्वेश्चन है, ये परसेप्शन जनता में बना है। इसकी ज-, इस, इसको तो अपने एक्टिविटीज से ed और cbi को देखना है कि वो वास्तव में या तो फिर, अ, एक, एक ऐसा वातावरण फिलहाल बना जो हमारा कहने का मकसद है। ed cbi इसके लिए साधुवाद की पात्र है। पर जिस मुद्दे पर हम थे, केजरीवाल की गवर्नमेंट पे यह आरोप लगा कि उन्होंने एक नई शराब नीति बनाई। क्या किसी गवर्नमेंट को अपनी पुरानी गवर्नमेंट की पॉलिसी को बदलकर क्या नई पॉलिसी बनाने का हक नहीं है? इस पे किसी को कोई आपत्ति नहीं। पर अगर वो पॉलिसी ऐसी बनाई गई है कि उसमें कुछ लोगों को बेजा लाभ देने के नियत से बनाई गई है, ठीक, तमाम सरकारें बेजा लाभ देने की नीयत से पॉलिसी बदलती हैं, इसके उदाहरण है आज़ादी के बाद से लेके अब तक, चाहे केंद्र की कोई सरकार बनी हो चाहे प्रदेशों में कोई सरकार बनी हो, किसी ने राजा हरिश्चंद्र बन के काम नहीं किया इस देश में। और लोकतंत्र में राजा हरिश्चंद्र बन के काम होता भी नहीं है। लोकतंत्र में नेता राजनीति करता है, दल राजनीति करते हैं, तो उन दल, दल के पास पैसा कहां से आएगा, कहां से उनकी फंडिंग होगी? ये तो इलेक्टोरल बॉन्ड की बात अब हो रही कि चुनाव में, वरना चुनाव में हमेशा काला धन का इस्तेमाल होता है। काला धन के खिलाफ भाषण देने वाले सबसे ज्यादा काला धन का इस्तेमाल अपने चुनावों में करवाते हैं, वरना कैसे चुनाव लाख लाख करोड़ रुपए के चुनाव इस देश में हो जाते हैं, ये जानने और समझने की जरूरत है। 2014 के चुनाव के लीजिए सबसे महंगा चुनाव, उससे महंगा चुनाव 2019 का, और 2024 का चुनाव सुनने में आ रहा है कि अब तक का सबसे इतिहास का सबसे महंगा चुनाव होगा। उसके पहले भी महंगे चुनाव होते रहे, पर इन चुनाव में क्या केवल, अ, अ, व्हाइट मनी लगती है, ब्लैक मनी लगती है? ब्लैक मनी लगाने वाले कौन है? वो हैं जो सरकार बनाते और बिगाड़ने में जिनका रोल रहता है कि अगर हम सरकार बनाएंगे, हम आपको सरकार कहीं चाहे राज्य में बनाए चाहे केंद्र में बनाए, उसके बाद उनका गवर्नमेंट की पॉलिसीज ऐसी बने जो उनकी इंडस्ट्री को, उनके, उनके इन्वेस्टमेंट की पॉलिसी को, सूट करे। इस तरह का काम होता है। तो केजरीवाल की गवर्नमेंट ने अगर ये शराब नीति बनाई और शराब नीति में उन्होंने अगर उनका मोटो था, कोई शराब नीति बनाई होगी ऑन पेपर तो ऐसा रिकॉर्ड होगा नहीं कि हम फलां को प्रॉफिट देने के लिए अपना इतना पैसा कमाने के लिए या अपनी पार्टी के संगठन के विस्तार में इतना पैसा लाइसेंस धारकों से लेने के लिए बना रहे हैं। उसमें तो अच्छी अच्छी बातें लिखी गई होंगी कि इस रेवेन्यू का इतना सरकार को फ़ायदा होगा, इतना फ़ायदा होगा। ऐसी पॉलिसीज पहले भी बनती रही। जब यहाँ पर उत्तर प्रदेश में सरकारें समाजवादी पार्टी की हुआ करती थी, उस समय भी पॉलिसीज इस तरह की बनती थी, बाद में करप्शन के कितने चार्जेस लगे। मायावती की जब सरकार थी तो उसमें ढाई हजार अरब रुपए के घोटाले का आरोप खुद BJP ने 2011 में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके किरीट सोमैया ने लखनऊ में लगाया था और बाकायदा एक बुकलेट BJP ने जारी की थी। BJP ने उस बुकलेट का उपयोग 2012 के चुनाव में किया था, जिसमें उन्होंने बताया था कि सारी की सारी पॉलिसीज बसपा सरकार ने बदल दी उत्तर प्रदेश में। जो इसके पूर्व की सरकार थी वो पॉलिसीज केवल इसलिए बदल दी गई कि अपने लोगों को फायदा दिया जाए, कारपोरेट्स का भूमि अधिग्रहण का चाहे मामला हो, चाहे चीनी मिलों के बेचने का मामला हो, तमाम ऐसे जितने ऐसे ही अखिलेश यादव सरकार पे आरोप लगे, चाहे उन्होंने रिवर फ्रंट के आरोप, अभी अभी ब्रजेश पाठक जी ने जब ये सब आरोप ed और cbi पर लग रहे थे कि इसमें पॉलिटिकल टारगेटिंग हो रही है, तो उन्होंने कहा आपको तो भ्रष्टाचार भूषण की उपाधि दी जा सकती है क्योंकि आपने पॉलिसी चेंज करके इतना करप्शन किया था। इन्होंने अखिले अखिलेश यादव के समय जितने आ, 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 आरोप लगे हैं, रिवर फ्रंट घोटाले से लेकर के लैपटॉप घोटाला, स्मार्टफोन का घोटाला, तमाम तरह के भर्ती घोटाला, इस सब में लगाए कि इसमें इसमें आपकी पॉलिसी। लेकिन भाई खुद यही BJP गवर्नमेंट जिसने आज दिल्ली की सरकार पे आरोप लगाया, जिसने उस समय की मायावती सरकार पे आरोप लगाया था, जिसने एक श्वेत पत्र जारी किया था अखिलेश यादव की सरकार के खिलाफ, जो इस समय आसाम के मुख्यमंत्री हैं और जब ये कांग्रेस के नेता हुआ करते थे, स्वास्थ्य मंत्री हुआ करते थे कि कांग्रेस की गवर्नमेंट, इन इनके खिलाफ भी BJP उस समय कहा करती थी, बाद में ये BJP में आ गए, आज BJP की गवर्नमेंट में है। तो सिर्फ ये इन सरकारों में नहीं, अभी आसाम सरकार की मुख्यमंत्री की पत्नी पर आरोप लग गया कि उन्होंने जो सब्सिडी किसानों के लिए दी गई थी उसमें से दो करोड़ सब्सिडी उन्होंने अपनी योजना के लिए ले ली, किसानों की निधि को दुगना करने का काम किया गया था। असम के मुख्यमंत्री पर आरोप लग गया कि उन्होंने अपने पत्नी को इस, इस फायदा उठाया। ये भी एक ed के लिए जांच का विषय है, हालांकि मुख्यमंत्री ने, असम के मुख्यमंत्री ने इस पर सफाई दी है। शिवराज सिंह चौहान की BJP गवर्नमेंट पे उन पर कितने आरोप है। अभी महाकाल का मंदिर कॉरिडोर बना, उन पर आरोप लगा कि इसमें पूरा का पूरा करप्शन हो गया, इसमें अपने चहेतों को उन्होंने टेंडर दे दिया, उन्होंने नकली मूर्तियां लगा दी, मूर्तियां एक ही आंधी पानी में गिर गईं। और इसके अलावा व्यापम घोट, घोट, घोटाले में उस समय में तत्कालीन BJP के मंत्री थे, उन पर आरोप लगा। तो हमारा कहने का आशय ये है कि सरकारें पॉलिसी बनाती हैं, सरकारें पॉलिसी बदलती हैं, पॉलिसी बदलना कोई क्राइम नहीं है। दिल्ली की आबकारी नीति में दो ट्रांजैक्शंस की बात आई है। एक आया कि चेक से पैसा Manish Sisodia को दिया गया और एक आया सौ करोड़ रुपया आप पार्टी के खाते में गया। अब वो कैसे गया ये अभी तक चार्जशीट में ऐसा नहीं है कि 100 करोड़ रुपए आप पार्टी के पहुँचने की बात है। अब वो अब वो अब जाहिर सी बात है कोई पार्टियों को पैसा जो दिया जाता है वो चेक के थ्रू तो दिया नहीं जाता, कोई इसी तरह से दिया गया, वो हवाला से दिए जाने की बात इसमें आती है। अब ये बताइए पार्टियाँ चलेंगी कैसे? पार्टियाँ, पार्टियों को फंड चाहिए होता है और पार्टियाँ जिनकी सरकारें बनती हैं वो निश्चित रूप से, निश्चित रूप से जिनकी सरकारें बनती हैं वो इस तरह के कामों में इन्वॉल्व होती हैं। पर अगर कोई इलीगल ब्राइबिंग का काम है, करप्शन का काम है, वो रूल ऑफ लॉ के तहत वो क्वेश्चन होगा। लेकिन अगर सरकार पे केवल ये आरोप है कि उसकी पार्टी को पैसा मिल गया, उसके नेताओं को पैसा मिल गया, तो supremecourt ने Manish Sisodia की बेल की सुनवाई करते हुए जो दो प्रश्न पूछे वो बहुत महत्वपूर्ण है। मैं इसलिए कह रहा हूं कि इंडियन डेमोक्रेसी में यह चीज जानने की जरूरत है कि एक छोटी मछली को आप फंसा करके आप पूरे सिस्टम पे आप आइए, क्वेश्चन उठाइए कि अगर कोई पॉलिसी बदलना गलत है तो इसके पहले जितनी पॉलिसी बदली गई उस समय जितने लोग ठेके पाए, जितने टेंडर पाए, शराब नीति, अगर यहां की शराब नीति सबसे ज्यादा पैसा देने वाला डिपार्टमेंट है, उत्तर प्रदेश में साठ हजार करोड़ रुपया सालाना सरकार को मिलता है, उनका टारगेट होता है, और ये, अ, पांच हजार के करोड़ रुपए के आसपास दिल्ली प्रदेश सरकार को मिल रहा था। इसमें किन किन लोगों को लाइसेंस मिलते हैं, क्या उसने गवर्नमेंट ने अब जो पॉलिसीज बनाई टेंडर देने की, हर गवर्नमेंट बदलती है, BJP गवर्नमेंट आई तो पूर्व की गवर्नमेंट की पॉलिसी बदली, तो इसका मतलब BJP गवर्नमेंट ने जो पॉलिसी बदली, जिन लाइसेंस धारकों को नई नई दुकानें मिली उनकी भी जांच होनी चाहिए हर प्रदेश में, क्योंकि ये, ये सिस्टम इन इंडियन डेमोक्रेसी में ये सिस्टम बन गया है कि सरकारें बनेंगी, अपने लोगों को फायदा देंगी। इस सच को स्वीकारना पड़ेगा। supremecourt इस चीज को जानती है, इसीलिए supremecourt ने एक दूसरे मैटर में जिस दिन SanjaySingh गिरफ्तार हुए, एक दूसरे मैटर में उसी दिन supremecourt में बोपन्ना साहब की कोर्ट है, संजय कुमार जी की बेंच, बोपन्ना साहब और संजय कुमार की बेंच ने बंसल बंधुओं के एक मैटर पर सुनवाई करते हुए ed से कहा कि आपको ये आत्ममंथन करने की जरूरत है कि आपकी कार्रवाई कहीं द्वेषपूर्ण तो नहीं, आपकी कार्रवाई कहीं विद्वेष की भावना से पूर्ण तो नहीं है, क्योंकि उस केस में ed ने माना कि ऐसी है। तो ed पे यह क्वेश्चन जो एक परसेप्शन जा रहा है कि आप पार्टी को परेशान करने के लिए, आज दिल्ली की सरकार को अस्थिर करने के लिए केंद्र सरकार इन एजेंसी का दुरुपयोग कर रही है, यह परसेप्शन जनता में जा रहा है। क्यों? क्योंकि जिस शराब नीति को बदलने, बदलकर प्रॉफिट कमाने की बात कही जा रही है, प्राइमा फेसाई, ऐसा कोई एविडेंस अभी तक ed और cbi के इन्वेस्टिगेशन में नहीं आया।
ये महत्वपूर्ण है। और अगर ये पॉलिसी बदलकर अपनी पार्टी को फायदा पहुंचाना ये अगर क्राइम है, तो ये क्राइम तो देश की हर राजनीतिक दल ने किया जब वो सत्ता में आया। भाई ये आरोप तो मायावती पे है, ये आरोप तो अखिलेश यादव पर भी है, ये तो, ये आरोप तो वाईएसआर कांग्रेस के ऊपर भी है, या ये आरोप तो ममता बनर्जी के ऊपर भी है, ये आरोप तो शिवराज सिंह चौहान के ऊपर भी है। सबके खिलाफ जो करप्शन की लिस्ट है आप निकालिए, सब पे आरोप है। कहां जितने प्रदेश की पूरी सरकार है, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी नंबर एक के पैसे से नहीं चलती। सब पॉलिटिकल पार्टी में काला धन लगा है, या पॉलिटिकल पार्टी कहें कि नहीं लगा है, हर पार्टी में लगा है, हर पार्टी इलेक्शन लड़ती है। बताइए आप इसमें बताइए, तीस लाख रुपए एक चेक देने की बात आ रही है दिल्ली की शराब घोटाले में। तीस लाख रुपए आजकल किसी नेता और मंत्री के लिए कोई महत्वपूर्ण है? उसमें कहा गया कि दिल्ली के सारे रेस्टोरेंट के कारोबारियों ने मिलकर के, जिनको ये पॉलिसी, जिनको अपने यहाँ बार खोलनी थी, कुछ करनी थी, उन्होंने तीस लाख की एक चेक Manish Sisodia को दी। तीस लाख रुपए आज किसी नेता के लिए महत्वपूर्ण है। आप एक एमएलए एमपी से शुरू करिए। एमएलए एमपी विधायक निधि, सांसद निधि का प्रयोग कैसे करता है? कमीशन पे करता है कि नहीं करता है? सीधा कमीशन पे करता है। सिस्टम में आप ये बताइए, किसी भी विभाग में, अभी उत्तर प्रदेश में परिवहन विभाग में प्रश्न उठा, अड़तीस बसें अनुबंध की जानी थी, एसी बसें, स्लीपर बसें जो चलती हैं विभिन्न रूटों पर, और उसमें क्या किया कि परिवहन विभाग के प्रबंध निदेशक जो उसके सिस्टम से जुड़े थे, जो उस पूरे टेंडर, उन्होंने ऐसी टेंडर प्रक्रिया में नियम, नियम कानून सब बदल के अपने लाभ, अपना, अपने ही जानने वाले को लाभ पहुंचाने के लिए पूरा का पूरा टेंडर इशू कर दिया। बाद में प्रकाश में आया, एफआईआर हुई उनके खिलाफ, खुद उन्हीं के विभाग के बड़े आला अधिकारी ने एफआईआर की। यानी हर विभाग में, सरकारों के हर विभाग में पॉलिसी बदली जाती है, अपने लोगों को फायदा पहुंचाया जाता है, इसका फायदा नीचे से ऊपर तक पूरे सिस्टम में पहुंचता। पीडब्ल्यूडी विभाग में बताइए, चीफ इंजीनियर साहब खुद बताएं, बड़े-बड़े प्रोजेक्ट हो जाते हैं, उसमें जिनको ठेके मिलते हैं, क्या उनका सरकार के नेताओं से, मंत्रियों से, ऑफिसरों से कोई नाता नहीं होता? अब आप ये बताइए, दिल्ली सरकार का चीफ सेक्रेटरी दिल्ली सरकार की जांच कर रहा था। इस मुद्दे में लोचा है, इसलिए चर्चा करने की जरूरत है। भाई, भाई एक चीज बताइए भाई, दिल्ली सरकार का जो चीफ सेक्रेटरी है वो किसका सेक्रेटरी होगा? दिल्ली सरकार का होगा। अब दिल्ली सरकार की गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया और दिल्ली सरकार का चीफ सेक्रेटरी गुपचुप तरीके से जांच किया और जांच की रिपोर्ट उसने एलजी को भेज दी, एलजी ने cbi की जांच कर दी, cbi की जांच के बाद ed ने, ed ने उसका कॉग्निजेंस ले लिया। ed देश की बहुत शक्तिशाली संस्था है। पीएमएलए कानून के तहत, मनी लॉन्ड्रिंग के तहत कोई भी पैसा जो टेंटेड है, अगर उसको अनटेंटेड बनाने का काम कोई करता है, उसकी नजर में आता है, तो उसको पूरी पाई पाई की जांच पड़ताल करने की पावर ed की है। cbi से भी ज्यादा पावर इस समय ed के पास है। ed ने तुरंत अपने गिरफ्त में ले लिया। एक दिल्ली सरकार के वर्तमान डिप्टी चीफ मिनिस्टर को अंदर कर दिया, बाकी कारोबारियों को अंदर किया।
तमाम लोग, अब उसमें तम, अब अब ये पूरा केस स्टैंड किस पे कर रहा है? स्टैंड इस पे कर रहा है कि जो एक ऑलरेडी इसमें अक्यूज था वो अप्रूवर बन गया। अप्रूवर बन गया मतलब वो सरकारी गवाह बन गया। उसने कहा हाँ ऐसा करप्शन हुआ था, इसमें फला फला लोग इन्वॉल्व हैं, हम आपके पक्ष में गवाही देंगे। यानी प्रोसिक्यूशन के पास अभी तक कोई एविडेंस नहीं है सिवाय अप्रूवर के। यही यही supremecourt ने कहा Manish Sisodia की बेल की सुनवाई करते समय कि आपके पास वो एविडेंस ही पैसे, अगर इसमें पैसे का लेन देन हुआ, पैसा इस कथित शराब घोटाले में किसी को लाइसेंस मिला और नहीं मिला, फायदा पहुंचा या गलत पैसा आया, ये पैसे का ट्रांजैक्शन आप हमें दिखाइए, ये पैसा शराब शराब कारोबारियों ने इनको दिया शराब का टेंडर लेने के लिए, ये पैसा तीस लाख इनके पास गया, ये कह देने से नहीं तीस लाख गया, नेताओं के पास तो पैसे जाते रहते हैं, पार्टी के पास पैसे आते रहते हैं। भाई पार्टी के पास पैसा नहीं होगी पार्टी चलेगी कहां से? एक परिवार चलाइए तो एक लाख रुपया महीने में खर्च होता है। पार्टी जिसके करोड़ों करोड़ों मेंबर हैं, लाखों मेंबर्स हैं, पार्टी के संगठन है, पार्टी के ऑफिसेज हैं, कहां से चलेगा? अब बताइए, BJP की सरकार है, पूरे देश भर में BJP ने ऑफिसेज बनाए, अपने लोगों से चंदा लिया, सब लिया, तमाम उद्योगपतियों ने भी मदद की होगी, की होगी कि नहीं की होगी? कल उसमें कोई उद्योगपति कहीं का कोई टेंडर पा जाए तो क्या इसमें ed जांच होने लगेगी? ये जानने समझने की बात है। और इसमें यह कह दिया जाए कि नहीं ये राजा हरिश्चंद्र की पार्टी है और बाकी सब राक्षसों की पार्टी है, ऐसा नहीं है। सिस्टम में सिस्टमिक फेल्योर, डेमोक्रेसी में पूंजीपति का साथ, ये चलता रहता है। बस इसमें जो करप्शन करेगा, जो जनता का पैसा खाएगा, उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। इसमें ed और cbi को साधुवाद देने की जरूरत है। ED cbi को इसलिए भी साधुवाद देने की जरूरत है, उसने साबित कर दिया कि ED cbi अगर अपने पे उतर आए तो ना कोई मुख्यमंत्री होता है, ना कोई मंत्री होता है, ना कोई एमएलए होता है, ना एमपी हो, करप्ट करप्ट होता है, उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। पर यह दिखनी चाहिए कि इसमें समानता है, इक्वलिटी है। भाई भाई इसमें तमाम एलिगेशंस, अब इसी में एलिगेशंस आए, जैसे अ, अ, अमेरिका की एक इंडिपेंडेंट जांच एजेंसी हिंडनबर्ग ने अडानी पे आरोप लगाया कि अडानी की शेल्स कंपनी के जरिए उन्होंने स्टॉक मार्केट में मैनिपुलेशन किया। पूरे देखिए जैसे ये रिपोर्ट आई थी, रिपोर्ट गलत है, उन्होंने कहा, उन्होंने तो डिफेमेशन केस भी फाइल किया, बिल्कुल सही है, सब किया होगा, लेकिन ed ने इसका कॉग्निजेंस नहीं लिया। से ed ने कहा सेबी इस पे काम कर रही है, सेबी एक रिपोर्ट दर्ज कराए तो हम इसका कॉग्निजेंस लेंगे, मैटर supremecourt तक में गया। चलिए, ये अडानी है, अंबानी है, देश के टाटा बिरला जैसे हैं, इनको इनको ज़्यादा छेड़ने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, पर इन पे इन पे सिस्टम को नज़र रखनी चाहिए कि, कि कहीं से ऐसा कुछ ना करे जिसमें टैक्स पेयर को कोई नुकसान हो। इनके किसी कृत्य से देशवासी को किसी को कोई नुकसान नहीं। इसीलिए जब अपोजिशन पार्टी अडानी अडानी चिल्लाती तो उसका वोट बैंक पे कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, बड़ी पॉलिसीज में अगर वो कोई भी गड़बड़ कर रहा है तो ये अपोजिशन पार्टी का काम है, धर्म है कि सदन में इस चीज को उठाना और पूछना जो अपोजिशन करता है, और सत्ता पक्ष का काम है उसको जवाब देना। लेकिन एविडेंसेस, क्रेडिबल एविडेंसेस के साथ बात आनी चाहिए। SanjaySingh के खिलाफ, Manish Sisodia के खिलाफ कोई क्रेडिबल एविडेंस अभी तक नहीं मिला। और हमारा आज का ये ये एपिसोड ये था कि देश में चाहे जो पॉलिटिकल पार्टी हो, उसका जो ऑर्गेनाइजेशन बढ़ता है, सब सिस्टम बढ़ता है। अब अक्सर कहा जाता है कि संगठन और सरकार में समन्वय की बातचीत होती। क्या बातचीत होती है कि भाई जब सरकार बनती है, जिस पॉलिटिकल पार्टी की सरकार बनती है उसमें उसने पूरा सिस्टम है, सरकार से पैसा संगठन को जाता है कि चुनाव लड़िए, मजबूती से लड़िए, तो पैसा कहां से जाएगा? इन्हीं विभागों से कलेक्ट किया हुआ पैसा ही तो जाता है, चाहे जिसकी सरकार हो। सपोज उत्तर प्रदेश में कभी सपा की सरकार थी, तो सपा की सरकार जब चुनाव लड़ती थी तो उस सरकार से संगठन को पैसा जाता था, अपना संगठन के पास कहां से पैसा है कि लोगों एमएलए एमपी का टिकट दे, उनको अनुदान भी दे। तो ये सिस्टम है, यानी काला धन इन्वॉल्व है हर पॉलिसी के फॉर्मेशन में, पॉलिसी के इंप्लीमेंटेशन में, पॉलिसी से जो काम निकलता है मैक्सिमम विभागों में वो विभाग जो जनता से जुड़े हैं, पीडब्ल्यूडी विभाग है, बिजली विभाग का प्राइवेटाइजेशन है, उसमें टेंडर जाना है, शराब नीति है, शराब के लाइसेंस होने हैं, आरटीओ का विभाग है, परिवहन का विभाग है, इसमें नब्बे प्रतिशत काम उन्हीं को मिलता है जो सरकार या सरकार के अधिकारियों के, उस विभाग के अधिकारियों के नजदीक होते हैं। इसमें कोई ऐसा परसेप्शन नहीं है कि आप पार्टी ने बहुत बड़ा करप्शन कर दिया। ये वीडियो सिर्फ आप पार्टी को डिफेंड करने के लिए नहीं बनाया गया, सिस्टम में जो रियलिटी है उसके लिए बनाया गया। हमने तो बताया कि ed cbi ने कितने लोगों के खिलाफ क्या काम किया। चौदह विपक्षी दलों ने इस ed और cbi की तेजी के खिलाफ supremecourt में एक रिट भी की थी। अभी इसी साल उन्होंने रिट की थी, शायद मार्च के महीने में, जिसको चीफ जस्टिस ने डीवाई चंद्रचूड़ साहब ने खुद सुना था और उसमें कहा था क्या राजनेता अलग हैं, क्या राजनेताओं के खिलाफ जांच नहीं हो सकती? अगर आपको लगता है कि कुछ गलत हो रहा है तो आप एविडेंस लेके आइए, तब हम इस चीज को सुनेंगे। ये चीज थी। उसके बाद उन्होंने अपनी रिट को वापस लिया है, बहुत बड़ी चीज थी। और दूसरा ये जो बोपन्ना साहब की और संजय कुमार की बेंच ने जो ऑर्डर किया, ed से कहा कि आप द्वेषपूर्ण कार्रवाई करते हैं, तो द्वेषपूर्ण कार्रवाई करने का आरोप ed और cbi पे लग रहा है, इसलिए ed cbi को बड़ा रैशनल होकर, प्रैक्टिकल होकर, एक बार तो जैसे कारोबार नीति प्रकाश में आई है, मेरा इस वीडियो के माध्यम से सबमिशन मैं प्रधानमंत्री जी को भी भेजूंगा और देश के और प्रदेश के बड़े नेताओं को कि एक बार सिर्फ एक विभाग को आपने पकड़ा है, आबकारी विभाग, आबकारी विभाग चाहे उत्तर प्रदेश, देश के सभी राज्यों को, अट्ठाईस राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों में जहां भी सिर्फ एक आबकारी विभाग की आप जांच पूरी ed कर ले, पिछले पिछले उनकी तीन सरकारों की जांच कर ले कि उसमें क्या क्या हुआ, कौन पॉलिसी बनी, किन किन लोगों ने टेंडर किया, उनके सरकार अधिकारियों से क्या संबंध थे, फायदा लिया किया कि नहीं, ये करे। मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है। सिर्फ दिल्ली सरकार की, दिल्ली सरकार में किया जो दूध का दूध पानी का पानी, मामला सब जुडाई से supremecourt के पास है, इसीलिए हम ज्यादा उसके टेक्निकल मैटर से बात नहीं कर रहे। अप्रूवर का कोई भी स्टेटमेंट पे सजा नहीं हो सकती है जब तक उसका कोरोबोरेशन दूसरे क्रेडिबल एविडेंस के साथ ना हो। अब तक की दाखिल चार्जशीट में इस तरह का कोई क्रेडिबल एविडेंस नहीं आया है। बारह तारीख को Manish Sisodia की बेल एप्लीकेशन पे सुनवाई है। मैं आपको बताता हूं, कंडीशनल बेल ग्रांट होगी supremecourt से। बेल संजय सबको मिलेगी, बाकी लोगों को मिल गई।
अप्रूवर्स भी, ये अप्रूवर होके बेल पा गए। इसका मतलब नहीं है। supremecourt तक बोल गया पीएमएलए कानून में ऐसे प्रावधान है कि इतनी जल्दी बेल एप्लीकेशन पे सुनवाई नहीं हो सकती थी, इसीलिए इतने महीने, वरना जनता कहती है, तमाम लोग कहते हैं कि भैया ये आठ आठ महीने से जेल में है, इसका मतलब ये करप्ट थे तभी तो जेल में है। पीएमएलए एक्ट में तमाम तरह के प्रावधान है कि पहले चार्जशीट फाइल हो जाए, पहले ये हो जाए, तमाम तमाम द सिंपल ऑफेंसेस में होते हैं। तो हमारा बस ये था कि इसके माध्यम से हम कुछ चीज़ें खुल के हम आपसे कहें कि सब चीज़ ठीक है, बहुत बढ़िया चल रहा है, सरकार अच्छा काम कर रही है, लेकिन सरकार को फिर चाहिए कि अगर उस पर कोई प्रश्न है तो जांच सबकी करा ले, अट्ठाईसों राज्यों की कराए। इस समय हमारे पास देश में बहुत शक्तिशाली प्रधानमंत्री है, उन्होंने अभी cbi के साठवां जलसे में कहा, cbi से कहा रुको नहीं, बिल्कुल डट के काम करो, डट के काम करो, यानी cbi जो कर रही है उसको और मजबूती से करे। उन्होंने ed से भी कहा, यानी भ्रष्टाचार के प्रति जीरो टॉलरेंस की नीति अगर इस केंद्र सरकार की रियलिटी में है तो उसको चाहिए कि पिछले पंद्रह वर्षों में ed cbi के सब परव्यू में आता है, ed cbi के जुरिडिक्शन में आता है, कि सिर्फ एक विभाग आपने दिल्ली का पकड़ा वही नजीर बना दीजिए कि सारे आबकारी विभाग प्रदेश सरकारों के सबकी जांच करिए पंद्रह वर्षों की, कि उसमें कि, कि क्या टेंडर हुए, कितने हुए, किसको फायदा मिला, किसको टेंडर मिला, सरकार के लोग जो भी हों गिरफ्त करिए। आपने मायावती सरकार के खिलाफ ढाई हजार अरब का BJP गवर्नमेंट ने आरोप लगाया था, बुकलेट जारी की थी, उसमें भी जो भी ed जांच कर रही है उसकी भी कार्रवाई कर रही है। अखिलेश यादव की थी उनकी भी कराइए, शिवराज सिंह चौहान पे आज जांच कराइए, भाई दोषी नहीं है वो, ईमानदार आदमी है तो उनको क्लीन चिट दीजिए। जो हेमंत बिस्वा के पत्नी के ऊपर आया उसकी भी जांच कराइए, ममता बनर्जी की भी जांच, सब सब पूरे प्रदेशों की जांच, एक विभाग की तो कराई दीजिए, आबकारी विभाग की। तो हमारा क्वेश्चन था कि जब इस तरह की ट्रांसपेरेंसी होगी, निष्पक्षता के साथ जब एजेंसी काम करेंगी, तो देश में भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने के लिए जनता तैयार खड़ी होगी। वरना जनता में परसेप्शन आएगा कि भैया ये तो एक टूल है, तोता है, supremecourt ने कहा था 2013 में, तब यूपीए की गवर्नमेंट नहीं कहा था cbi एक तोता है, यानी उतना ही बोलता जितना केंद्र सरकार कहती है। तो ये तोता ही मानेगी कि भाई आज BJP की गवर्नमेंट है तो चौदह अपोजिशन जिन्होंने इंडिया बनाया, सब बनाया, उनके यहाँ से ed cbi जा रही है, अपोजिशन बार बार यही तो कह रहा है, उनको निरुत्तर करने की जरूरत है। नहीं, देखिए हम यूनिफॉर्म चेकिंग करा रहे हैं अट्ठाईस राज्यों की। तो ये हमने कोशिश की कि एक एक सिनेरियो लाएं। और रही बात पॉलिटिकल पार्टी चलने की, पॉलिटिकल पार्टी तो ऐसे ही चलेंगी। आप पार्टी पे अगर सौ करोड़ रुपया नहीं आता, आप पार्टी कैसे, आप पंजाब में सरकार बनाती, आप बताइए कैसे? हम ये नहीं कह रहे सौ करोड़ रुपया गलत तरीके से आया, अच्छा आया, पर पार्टियों के पास आता ही है पैसा ऐसे, वरना पार्टी कैसे चलेंगी भैया, ये बताइए कैसे संगठन बनाएंगी, हवाई जहाज से नेता कैसे क्या सफर करेंगे। आज चार राज्यों में वो प्रादेशिक पार्टी होकर नेशनल पार्टी बन गई आप पार्टी, पूरे देश में अगर उसको विस्तार करना तो हजारों करोड़ रुपए चाहिए होंगे। जब जब Modi जी पहली बार प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने साढ़े चार सौ रैलियां ऐसी की थी, और इसके अलावा तीन हजार से ज्यादा, शायद पांच हजार रैलियां उन्होंने थ्री डी रैलियां की थी।
थ्री डी रैलियां क्या उस समय क्या BJP संगठन के पास इतना पैसा था कि इस तरह की रैलीज, नेशन वाइड रैलीज प्रधानमंत्री होने वाले प्रधानमंत्री की इतनी हो जाती? हजारों हजार करोड़ रुपया खर्च होता है उसमें। तमाम भाई हमारे व्यवहार से हमारे कारोबारी मित्र हैं, तमाम है, गांधी जी थे, उनको उनको बिरला मदद किया करते थे, उस समय तमाम लोग इस तरह की मदद किया करते थे। तो अब अब इसमें सब पे आरोप लगा दो कि नहीं भैया उन्होंने इंडस्ट्रियलिस्ट की मदद ले ली और सब लेना ही पड़ेगा भाई, चाहे कोई हो लेना पड़ेगा, ये फैक्ट है। आपने इतनी देर सुना, हमारी कोशिश है कि इन इंसाइटिफाई जेड का मतलब है कि हम मुद्दे के अंदर जाके उसकी बात को आप तक रखना चाहते हैं। इसको सुनिए, समझिए। मीडिया इस समय आपको क्या दिखा रहा है क्या नहीं, कोई अपोजिशन की बात कर रहा है, कोई केवल सरकार की बात कर रहा है। हमारा कि जो भी चीज़ हमें जानकारी में मिले वो हम आप तक पहुंचाएं। अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगा हो आप इसको ज़रूर ज्वाइन करें, लाइक करें हमारे वीडियो को, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और लोगों तक पहुंचाएं।